Doberman Pinscher, इस डॉग ब्रीड के बारे में आपने सुना ही होगा। एक पॉपुलर डॉग ब्रीड है जो कि काफ़ी अच्छे गार्ड डॉग होते हैं, लेकिन हम कुछ ऐसी चीज़ें कर देते हैं जो आपके डॉबरमैन को बिल्कुल पसंद नहीं आती और आपको उन्हें अवॉइड ही करना चाहिए। इससे आपका बॉन्ड ख़राब हो सकता है, डॉग के जो एग्रेसिव बिहेवियर है वो बढ़ सकता है या फिर कुछ और चीज़ें भी हो सकती हैं। इसलिए इन चीज़ों को जानना काफ़ी ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में हम ऐसी कुछ चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके डॉबरमैन में आप क्या देखने को मिलता है इन सब में से आप ज़रूर से कमेंट करके बताएं। Number one, leaving your Doberman into backyard और गार्डन। अगर आपके घर के आसपास या फिर आपके घर में ही बैकयार्ड है और या फिर गार्डन है और आप ज़्यादातर टाइम पे उसे बैकयार्ड में ही रख देते हो या फिर कैनल के अंदर ही रखते हो, केज में ही रखते हो, तो इससे आपका डॉबरमैन हर्ट हो सकता है। अब कई लोग सोच रहे होंगे कि हमने एज अ गार्ड डॉग रखा है इसलिए हम बैकयार्ड में रखते हैं, लेकिन डॉबरमैन जो डॉग ब्रीड है परफेक्टली आपको गार्ड करेगी, लेकिन इन डॉग ब्रीड को आपके आसपास होना, आपके साथ रहना, फैमिली में इंक्लूड होना काफ़ी ज़्यादा पसंद है और ये प्रोटेक्ट करेगी आपको, कोई भी इसमें शक नहीं है, लेकिन आप जब इनके आसपास हो तब। इसलिए अगर आप ज़्यादातर अपने डॉग ब्रीड को बाहर रखते हो तो ऐसा ना करें, उनके साथ खेलिए, टाइम स्पेंड कीजिए और उनमें घर में भी आने दीजिए। नेक्स्ट प्रॉब्लम जिससे आपको भी प्रॉब्लम हो सकती है और आपके डॉग ब्रीड को, वो है अपने डॉबरमैन को मैच्योर होने देना विदाउट ट्रेनिंग। अब काफ़ी सारे लोग अपने डॉग ब्रीड से प्यार करते हैं मानता हूँ, लेकिन वो ले आते हैं, उन्हें ट्रेन नहीं करते, जैसे घूम रहा है, टेबल स्क्रैप खाने को दे रहे, जहाँ जा रहा है जाने दे रहे या फिर कहीं पे भी बैठने दे रहे, तो ऐसा सब नहीं करना चाहिए। उन्हें प्रॉपर ट्रेन करना चाहिए कि ये जगह गंदी है तो वहाँ ना बैठे, सीट, शेक हैंड, नमस्ते, लाई डाउन या फिर स्टॉप या फिर बाक, ये सब कमांड्स है जो आप अपने डॉग ब्रीड को सिखा सकते हो, जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे आगे चल के। अगर आपका डॉबरमैन बिना ही ट्रेनिंग के मैच्योर हो जाएगा, ऐसे ही आगे चलेगा, तो वो आपकी बात नहीं मानेगा, कहीं भी भाग सकता है, आप किसी पे भी अटैक कर सकता है। लेकिन अगर आप ट्रेन करो तो इन सब प्रॉब्लम से बच सकते हो। और वो जब बड़ा होकर ऐसा करेगा और आप उसे रोकोगे तो भी रुकेगा नहीं, वो सोचेगा कि मैं ऐसा क्या कर रहा हूँ जो मुझे ये बिना फालतू के डांट रहे, इससे बॉन्ड भी ख़राब होगा। Next, leaving them in small spaces. अब Doberman medium to large size की डॉग ब्रीड होती है, तो इन्हें फ्रीली मूविंग स्पेस चाहिए होती है जिससे ये आराम से रह सके। लेकिन कई सारे ओनर्स ऐसे होते हैं जो इन्हें छोटी-छोटी जगहों पे ही रखते हैं, एक जगह पे ही बांध के रखते हैं और काफ़ी छोटी जगह होती है, तो वो वहाँ पे आराम से रह भी नहीं सकते, कंफर्टेबल भी नहीं होते, जो करना है सोना है वो अच्छे से सो भी नहीं पाते। तो इसके चलते डॉग ब्रीड धीरे-धीरे डिप्रेशन में भी जा सकता है, काफ़ी प्रॉब्लम भी फेस कर सकता है। इसलिए अगर आप अपने डॉग ब्रीड को किसी लार्ज एरिया में या फिर बड़े एरिया में रखें जहाँ पे वो फ्रीली मूव हो सके तो ही अच्छा रहेगा। अगर छोटी जगह में रहते हो तो इससे आपका डॉग ब्रीड को हर्ट भी होता है और उसे पसंद भी नहीं आता। Next, interrupting their sleep. अब जैसे हम लोग सोते हैं वैसे ही डॉग ब्रीड भी सोते हैं, लेकिन कई बार कई सारे ओनर्स बार बार अपने डॉग ब्रीड को बुला लेते हैं खेलने के लिए या फिर कुछ भी या फिर किसी और रीज़न से, उसके कारण उनकी स्लीप डिस्टर्ब हो जाती है। तो ये आपके डॉबरमैन को बिल्कुल पसंद नहीं होता। तो जब भी वो सो रहे होंगे और आप उनकी जो नींद ख़राब करते हो तो वो आपकी बात भी तब नहीं मानते, कहीं और जाके सोने की कोशिश करते हो, इसके कारण डिस्टर्ब हो जाते हैं। प्रॉपर स्लीप मिलना भी डॉग ब्रीड के लिए भी उतना ही ज़रूरी है जितना हमारे लिए। तो अगर वो सो रहा है तो उसे अच्छे और प्रॉपर से सोने दीजिए। Next, rough handling. अब काफ़ी सारे डॉबरमैन के ओनर अपने डॉग ब्रीड की जो ताकत से पता है कि उन्हें ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए वो हैंडल हार्डली करते हैं और कुछ लोग काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर प्रॉपर ट्रेन करो तो आपको ये हार्ड या रफ़ हैंडलिंग की प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। कुछ लोग क्या करेंगे, लीश में ले जाएंगे, बात नहीं माना तो एकदम ज़ोर से खींच लिया, तो ऐसा सब नहीं करना चाहिए, क्योंकि हार्नेस या फिर जो भी डॉग ब्रीड के बेल्ट होते हैं वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। तो कुछ में डॉग ब्रीड को प्रॉब्लम भी हो सकती है, लग सकती है, इसलिए हमेशा ध्यान रहे आप अपने डॉग ब्रीड को आगे से अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि पकड़ना पड़े तो हाथ से आगे से पकड़ लीजिए, लेकिन अगर आप बेल्ट से खींचोगे, उसके नेक में अगर बेल्ट होगा वो तो उसको नेक में लग सकती है। अगर ऐसा बेल्ट हो जहाँ पे पैरों के बीच में से डालते हैं तो वहाँ पे लेग में भी लग सकती है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है आपको, रफ़ ट्रेनिंग या फिर रफ़ हैंडलिंग नहीं करनी है। Next, preventing them from their natural behaviour. अब कुछ लोग क्या करते हैं कि डॉग ब्रीड की कुछ नेचुरल बिहेवियर होते हैं, जैसे कि जब वो पोटी करना जाते हैं तब स्मेल करते हैं यहाँ वहाँ, पोटी करने के बाद अपने पैर जो जिस जगह पे होंगे वहाँ पे घिसते हैं, आपने ये सब नोटिस किया होगा। तो ये सब उनके नेचुरल बिहेवियर होते हैं, वो ये सब एवे ही नहीं करते। स्मेल से उनको काफ़ी कुछ पता चल जाता है कि जो भी डॉग ब्रीड है, यहाँ पे कोई डॉग ब्रीड आई थी कि नहीं, या फिर डॉग ब्रीड है तो वो प्रेग्नेंट है कि नहीं, या फिर पीरियड्स पे है कि नहीं, अदर जो जेंडर्स होते हैं उनके बारे में उसे पता चल जाता है। तो ये सब उनका नेचुरल बिहेवियर में आता है और इससे आप उन्हें रोकते हो तो वो प्रॉपरली ना पोटी कर पाते हैं, ना बाहर जाके एक्सप्लोर कर पाते हैं। तो ये सब बिल्कुल ना करें, उन्हें प्रॉपरली वॉकिंग करने दे, स्मेल करने दे जितना करना चाहे, ये उनके लिए अच्छा ही है। तो ये कुछ थिंग्स थे जो आपको अवॉइड करनी चाहिए आपके डॉबरमैन के साथ, ये उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं होती। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।